बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं total news, आपके साथ मैं हूँ पंकज रौतेला। मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर सुनवाई, सीबीआई ईडी को सुप्रीम कोर्ट का नोटिस जारी हुआ है। मामले की अगली सुनवाई 29 जुलाई को होगी। इस वक्त बड़ी खबर, मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका को लेकर सुनवाई हुई है। सीबीआई ईडी को सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किया है। मामले की अगली सुनवाई के लिए तारीख भी तय हो गई, उनतीस जुलाई को अगली सुनवाई होगी। सीबीआई ईडी को सुप्रीम कोर्ट का नोटिस, अगली सुनवाई 29 जुलाई को। दिल्ली की नई आबकारी नीति मामले में मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद लगातार इस मामले में जांच पड़ताल चल रही है और सुनवाई कोर्ट में हुई है। मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर यह सुनवाई हुई है क्योंकि लगातार मनीष सिसोदिया प्रयासरत हैं जमानत के लिए। इधर कोर्ट ने सीबीआई और ईडी को नोटिस जारी किया है। अगली सुनवाई उनतीस जुलाई को होगी। सीबीआई ईडी को नोटिस जारी किया कोर्ट ने। मामले की अगली सुनवाई उनतीस जुलाई को तय की गई है। मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई है। सीबीआई ईडी को सुप्रीम कोर्ट का नोटिस, मामले की अगली सुनवाई उनतीस जुलाई को होगी। प्रणय जुड़े हमारे साथ, हमारे संवाददाता प्रणय। मनीष सिसोदिया लगातार जमानत के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे हैं, एक बार फिर से सुनवाई हुई, क्या कुछ रहा है?
हाँ बिल्कुल, देखिए मुख्य तौर पर अगर हम बात करें तो लगातार मनीष सिसोदिया को बिल्कुल भी राहत मिलती हुई अगर हम हाई कोर्ट की बात करें तो उससे नहीं मिल रही है। और हम ये भी देख रहे हैं कि उनकी न्यायिक हिरासत लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे में उन्होंने अब सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई और ईडी को नोटिस जारी किया है। इस मामले में मनीष सिसोदिया की तरफ से दोनों ही जांच एजेंसियों की ओर से केस में जमानत मांगी गई है। अब इस मामले में अगली जो सुनवाई होनी है वो उनतीस जुलाई को होनी है। मनीष सिसोदिया को जेल में गए हुए सोलह महीनों का वक्त बीत चुका है और पिछले और वो पिछले साल ही जेल गए थे और अभी तक उन्हें कोई भी जो राहत है वो हाई कोर्ट की तरफ से नहीं मिली है। यही वजह है कि अब इस मामले में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका प्रणय तमाम जानकारी के लिए। तो मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई ईडी को नोटिस जारी किया है और मामले की अगली सुनवाई की तारीख उनतीस जुलाई तय की गई है।